तो हलो दोस्तों आज मैं आप सब को बताने जा रहा हूं कि किस तरह हम एक EC2 मशीन को spin-up कर सकते हैं Amazon Cloud के अंदर एक्षिली में लास्ट वीडियो में कुछ लोगों ने बोला था कि आप सर आपने description नहीं दिया वगर वगर तो आज मैं पूरा एक description के साथ पूरा आपको आपको एक step बताते भी जाओंगो और आपको करते भी दिखाने में तो पहले step हमारे पास क्या होता है ECW में सबसे पहले तो आप suppose कीजिए मैं अपने एक console पर आगया हूं AWS के यहां पर आप देख सकते हैं EC2 services क्या है EC2 services आप directly देख सकते हैं या तो आप compute में आपको मिल रही है EC2 के अंदर या directly आप उपर search भी कर सकते है EC2 तो आप इस पर click कर सकते हैं तो पैरा step क्या होता है EC2 में हमारा एक instance को launch करना हमारे पास अभी running instance कोई नहीं है सबसे पहले हम आइदर यहां से launch कर सकते हैं या हम उपर directly running instance पर जाके उपर launch instance पर click करके नए instance क्लिक कर सकते हैं यह में पर सारे instance है पराने आप देख सकते हैं सारे मैंने stop state में है मैं अपनी practice cleaning को करता रहता हूं तो मैं आपको एक नया instance बनाकर दिखाता हूं कि किस तरह हम कर सकते हैं सबसे पहले आप launch instance पर click कीजिए तो देखो दोस्तों मैंने एक word भी बना रख है word file कि किस तरह हमें वापा 7 steps हम कैसे कैसे इसको जाएंगे सबसे पहला step जब आप click करेंगे तो आप देख सकते हैं पहला step हमारे पास आता है choose amazon machine image आप देख भी सकते हैं उसका description भी दे रखा है Amazon machine image उस type इसको बोलता है suppose किजिए आपने किस type की image को run करना है suppose किजिए आप एक Linux operating system को run करना चाहते हैं Windows operating system को run करना चाहते हैं तो वह सब आपके ओपर depend करता है कि किस machine को आप run करना चाहते हैं तो उसी के लिए हमें Amazon ने बहुत सारी images दे रखी हैं आप देख सकते हैं काफी images यहाँ पर उसमें free tier में भी हैं इसमें आपको को charges नहीं होंगे red head image है ubuntu, centos बहुत सारी image हैं तो मैं आपको आज एक Amazon Linux 2 AMI run क कि रिखांगो किस तरह Amazon Linux 2 AMI जो AWS ने provide किया है और free tier में उसमें कैसे run कर सकते हैं तो Amazon machine में जब समझ कियोंगे कि कि किसी भी type की image इसके अंदर सारी उसकी dependencies हैं किस type की image है कैसा उसका backend है suppose किजिए अगर आप Windows image running करना चाहते हैं तो Windows का एक अपना backend होगा AWS Linux का अपना backend होगा Ubuntu services की अपनी होगी तो मैं यहाँ पर Amazon Linux image first fully select कर रहा हूँ तो Amazon machine में जब समझ कियोंगे किस type का OS आप select करना चाहते हैं अब हर उसकी अपनी capabilities होती हैं दोस्तों suppose कीजिए आप एक instance type ले रहे हैं तो हर किसी type की अपनी होगी आप कितने VCPUs चाहते हैं कितनी memory चाहते हैं हर configuration होती है हर machine की तो suppose कीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हम सिर्फ free ही हम tier में है तो हम सिर्फ general purpose ही select कर पाएंगे तो हम यहाँ पर general purpose select कर लेते हैं second step में तो आप समझे होंगे instance type में आप किस तरह की instance लेना चाहते हैं क्या properties हैं उसकी कितने VCPUs हैं कितनी memory हैं उसकी वाद दोस्तों आता है configure instance configure instance का मतलब होता है कि आप कितने type के किस type का आप easy to launch करना चाहते हैं आपको on-spot demand है कि हाँ मुझे अभी चाहिए आपका request spot है कितने type के instance है क्या आपका default gateway है क्या VPC है तो वो सब में configure instance का बढ़ा लगता suppose कि मुझे आप A की instance चाहिए तो मैं यहाँ पर अभी सिर्फ A की instance लोगा तो number of instance यहाँ पर मैं सिर्फ one select कर रहा हूँ यह सब मैं आपको दिरे दिरे बताऊंगा आगे किस तरह इसका detail lecture में में मेरे पस आगे भी है मैं आपको बताऊंगा किस तरह हम चेंज कर सकते हैं अभी के लिए मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि हम किस तरह इसको run ट्रक्लिक कर सकते हैं size services को तो हम यहाँ पर हम next step पे जाएंगे कुछ storage add करने के लिए अब आपका एक EC2 है अगर आप run करोगे तो कही ना कही उसकी storage भी store तो कही ना कही होगी backend में तो AWS हमें वैसे ही एक route प्रोवाइड करता याद रखे का जब भी आप अपनी machine को terminate कर देंगे या stop कर देंगे तो वो abuse volume भी आपकी हड़ जाती है तो अगर मुझे suppose कीजे मुझे ज़रूत नहीं है तो मैं कोई extra volume इसमे add नहीं करूंगा मैं चाहँआँ कि यहाँ जो मुझे AWS ने provide root मुझे उतनी काफी है और मैं उतनी ही चलाना चाहता हूँ उसके बाद आप next step देखेंगे तो हमारा आता है tags tags type का identity है अगर आप अपने machine को कोई नाम देना चाहते है यह optional होता है suppose कीजे मैं यह कुछ देना चाहता हूँ तो मैं यसा suppose करना सकता हूँ की name देदू और suppose की जा Amazon Linux है तो मैं Amazon Linux कुछ भी tag दे सकने वह आपके ओपर depend करता है नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी मैं यह अपर देता हूँ उसके बाद दोस्तों आता है security group एक टाइप का firewall है कि आपका inbound traffic है या आपका outbound traffic है कि आप कितना allow करना चाहते है वह सब आपके ओपर depend करता है आप कोंसे port अपने लिए open करना चाहते है तो यहां पर आप देख कर सकते हैं suppose कीजिए मैंने SSH port open कर रखा है इसका मतलब है कि machine का tunnel में ड्रक लिए जा सकता हूँ अगर आप कुछ और port चाहते हैं कुछ और चीज़ चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं suppose कीजिए अगर आपको यहां पर एक नाम देना है तो आप भी दे सकते हैं suppose कीजिए मैं security group का Amazon Linux कुछ भी नहीं भी दे सकते हैं Amazon Linux 2 आप कीजिए का new इसको कंट्रोल कोफी करके आप यहां पर आप डेक्ली की नाम दे सकते हैं अपने एक पोर्ट में ने उपन किया रख़ा अभी आपको यह देखनी नीचर वार्निंग में दे रहा है कि आपका यह IP है सारे world cloud on my program सारे world cloud on my program आपको एक file भी provide करता है security file जिए आपको next step में बताौंगा तो यहां पर आप देख सकते हैं आपने SSH port open कर दी 22 पर मतलब हम इसके अदर SSH पर नहीं करना चाहते हैं उसकी पार हम कर देते हैं लास्स सेप हमारा यहां वह हमारा review and launch करूँगा सीधा अब यहां पर उस security file की बात आती जो कि .pam file है इसका मतलब यह file जिसके पास ही होगी वही service को खोल सकेगा इस machine के अंदर access कर सकेगा तो मैं कोई नई file select कर लेता हूँ choose a new key pair उसको नाम दे सकते हैं आप new कोई भी दे सकते हैं तो मैं आपको उसमें logging करवा सकूँ तो यहां पर आप launch instance कर सकते हैं directly हमारा instance किसी भी time launch देगा यहां पर आप व्यू instance करके देख सकते हैं हमारा instance अभी कहां पर है तो यह देखिए हमारा new instance बंद रहा instance की ID सब details हमारे सामने हो जाएंगी थोड़ी देर में देखिए एक public IEP भी हमें एक issue हो गया है तो करीब इसको दो मिंट लगते हैं यहां पर initialize हो जाएंगे जब यह पूरा initialize हो जाएगा तो हम बेट करते हैं तब तक थोड़ी देर के लिए तब देख सकते हैं तब तक मैं आप एक SSH बता देता हूं कैसे गरना है आप यह machine का SSH copy कर दीजिए अब आपके बास यहां दो तीन या दो या तीन steps होते हैं देखिए आप directly यहां पर actions में जाके connections में जाके connect कर सकते हैं और एक EC2 instance connect जो हो कि हमें AWS ही देता है connect करने के लिए हो directly connect कर सकते हैं बिना कोई putty या बिना कोई SSH tool के सीधा आप machine के अंदर tunnel में घुस सकते हैं आप connect किजिए तो बिना एक temporary type का एक instance जिसमें आप directly machine के अंदर जा सकते हैं और आप देखिए हम यहां पर machine के अंदर आ भी चुके हैं अगर आप देखना चाहते हैं इसका वह हम ही करके आप देख सकते हैं तो देखिए बिल्कुल machine चल रही है बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है इसमें तो या तो आप EC2 user के साथ भी कर सकते हैं या अगर आप किसी SSH tool के साथ करना चाहते हैं तो मैं आपको भी बताऊंगा मैंने आपको सिरफ अभी किस तरह बता है कि किस तरह आप ड्रेक्ली Amazon की services जो है EC2 connect ड्रेक्ली उसे temporarily भी connect कर सकते हैं भीना कोई SSH tool के तो अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि किस तरह हम एक दो SSH tool में बताऊंगा आपको actual और putty के थरू भी आप machine के थरू SSH कर सकते हैं और अपनी सारी commands को चला सकते हैं terminal के अंदर किस पाथ पे हैं कोई भी चीज इंस्टॉल करनी हो आपको कोई भी software इंस्टॉल करना उसके अंदर हम directly कर सकते हैं तो मैं आपको अपनी एक next video में बताऊंगा और दोनों tools के साथ actual और putty किस तरह हम दोनों को use करते हैं AWS के अंदर terminal में जाने के लिए thank you दोस्तों